केस तर्श के खिलाव ग्रामें हुए गोल पर पुलिस से की गई निस्पक्ष जांच कर निर्दोस लोगों को परी करने की मांग वरिय पुलिस पतादिकारियों को भी दिया जा रहा है चैनावे दन बदारे चले के बेंगाबाद हारा छेदर के दिखरिया खुट के ग्राम वासियों ने आज गाओं के ही अमरेत राउत द्वारा अपने ही परिवार के कुस निर्दोस लोगों पर जूटा और मनगढ़न केस किये जाने के खिलाव प्रतिवाद करते हुए इस्थानिय पुलिस इसके पूर्व माले नेता सहित गन्माने लोगों ने पूरे गाओं के लोगों से समध्यत मामले के बारे में चानकारी हासिल कर दोनों पक्षों से ही बात की इसके बाद पूरी वस्तू सिथी का पता चलने पर ग्रामिलों के साथ एक बैठाकर मामले की निस्पक्ष जाँच को लेकर बेंगाबाद थाना सहिन जीले के वर्य पुलिस अरिकारियों को ग्रामिन का एक हस्ताक शर्युक एक आवेदन देने का निनने लिया गया मौके पर ग्रामिलों से बात करने के बाद वक्ताओं ने कहा कि लंबे समय से चल रहे घरे लुई बात से केस करने वाले विक्ति ने पहले तो खुदी अपने घर में कुछ लोगों घर में खुसने से मना करते हुए उन पर टांगी से हमला करना चाहा लेकिन इन में सफल नहीं होने तथा इसी करम में गुस्से से चानवर बांधने का खुटा कबांडे के करम में वह खुद से मामुली रूप से चोटिल हो गया इसे बुखला कर उसने अपने ही लोगों से बतला लेने की नियत से उसे लेकर मनभठन केस बनाते हुए थाना में आवितन दे दिया कहा कि बाद में इसे लेकर चांच के लिए गाउं पहुंचे बेंगाबाद थाने के पुलिस के समक्ष लोगों ने अपने बयान दिये हैं बावजूर इसके मनखरंद आरोपों के अधार पर संगिन धाराओं के साथ बेंगाबाद थाना कार्ट संख्या 172 वटाई किस दिरांग 1082 होजारे किस तर्च कर दिया गया बेंगाबाद थाना किस कारवाई के बाद इस मामले में सारी सच्चाई जानरे ग्रामिनों के बीच काफी आक्रोस व्याप्त है ग्रामनों के साथ बैठा कर रहे हैं माले नेता समेत अन्य वक्ताओं ने बेंगाबाद थाना पुलिस से इस मामले की निस्पक्ष जांच के बाद ही कोई कारवाई करने की आगरा किया है कहा कि अगर ऐसा नहीं हुआ और निर्दोस लोग यूँ ही फसाय जाते रहें तो जंता के बीच पुलिस प्रसासन की छवी खराब होगी साफी कहा कि पुलिस शाही जिस तरह से मामले को निस्पक्ष जाच कर ले स्थान ये लोग हर तरह से पुलिस का सरयोग करने के लिए तयार हैं लेकिन बिना उचित चारवीन के ऐसे मामले में किसी पिगरफतारी का विरोध किया जाएगा इस दोरान मुख्य रूप से अधिवक्ता कामेश्वय प्रसाद यादो तूपलाल यादो मुख्या प्रतिनी थी राजेश यादो जडियो नेता सरयोगोप समाजी कारिकरता राजु यादो सहिट साहदेव राउत बबलु यादो मनोज यादो सुदामा महतो रामा महतो प्र पिणकी देवी सकुनी देवी शकूरी देवी अजी चुट्टू बोलारी की महतो बंसी महतो कामदेव राउद समेट बड़ी तारार में स्थान ये महिला पुरुष मौजूर थे मैं रायू यादो गराम दिघरिया खुर्द करने वला हूँ आज हमारे गाउं दिघरिया खुर्द में अमरीत रावुत के दुआरा तीन वेक्ति बल्दे रावुत गिरिंदा देवी और अजे रावुत के उपर सारे तरस से गलत आरूप लगा कर और ठाना में केस किया गया इस गलत को देखते हुए हम लोग सारे ग्रामीन एक साथ हो करके और इस केस का सही जाज करके निर्गस्त करने के लिए हम लोग सब एक अठा हुए हैं और वेंगाबाद ठाना परवारी से हम लोग ये निवेदन करते हैं कि इस केस जुठे केस मुगदमा को इस तरह की होता है तो हम लोग सारे ग्रामीन एक जूठ हो करके जितना इस लड़ाई को लड़ना पड़े हम लोग एक साथ हो करके लड़का लोग बोला आजे जादो जैकि हम अकुला धर जा रहे हैं जा यह काटेंगा तब तक हम वहां पर निकल गी हैं कि इसको टांगा मुट लड़े कौन है उसका उसका है पोता अपना पोता पर ही अमने ताउ टांगा उठाया अचा आगे बोली कि अधि वहां था जिए बंट पर हम जो केस किया है जूठ मूट का केस किया है वाजबरा तो जो हैसे जगर धन से फसाहाग जिया है था देंसे केस नहीं चाहिए और अभी जो हम लोग पूरे गाउं में अम्रीत राज के द्वारा जो बालदे राज के विरूद में मुकदमा की जुठा मुकदमा जो किया गया है उसके बारे में हम लोग तमाम ग्रामी निकठा हुए और परसासन को आवगत करना चाहते हैं कि यह जो आरोप लगाया गया 307-389 यह सारा जुठा है और जुठा जो दफा लगाया गया पुलिस से मांग करते हैं थाना परवारी से कि इनको जाज करके जो उचित है जो उचित जगड़ा हुए घरेलू विवाद छोटी छोटी जगड़ा खुटी उखड़ने ले करके वह साही करवाय किया जा ना करकी ना कि 307-389 तफा लगा करके गरीबों को जो रोज खेती उचप आटरश बेहब करते हैं उनको साजिस्ट के तर्फ रसाया जा रहा है और पुलिस पदाधी आप यहां ही कठे होते हुएं तो ग्रामینों के भीच में पुलीज आते हैं वह करते हैं कि हम थाना परभारी से मांग करते हैं कि जीन आयों को आप निरिशन के लिए भेजते हैं उनसे कम सचेत किया जाए कि गरामिनों के साथ अभादर वेहवार नहीं किया जाए लोगों से पूष्टाच किया जाए जिसके चलते उनका जो भासा कड़वा भासा राता है लोग सच जाए को उन सामने उजागर नहीं कर पाते हैं और परसाशन उचित जाच करके निर्दोस को जो सो बरी करें और जो दोसी है उनको करवा किया जो जो दिघरिया खूर्द में केश हुआ है बहुत गलत ही केस किया गया है हम लोग त्वारा पता चला कि जगरा जब हुआ उठाया था लेकिन गलत बोलके और फसाया गया है अपने इसको खोटा उखारते समय इसको चोठ लगा है और हम लोग परसाशन से मांग करते हैं कि सही ब्यक्ति पर करवाई किया जा और जो गलत ब्यक्ति पर जुठा आरुप किया गया उसको निस्पच रूप से केस संख् को हटाया जा है हम लोग परसाशन से मांग करते हैं और इस केस को अगर आगे गलत तरीके से बढ़ा गया तो हम लोग इस पर जहां तक हो सकता है हम लोग आगे विरोध करेंगे यह बेंगाबाद थाना छेत्र में पिछले दिनों यहां दिघरिया खुर्द से अमरी करी दिए है हमारे संगठन की एक टीम और भी कई लोग यहां गनमाइन लोग आये थे कल हम लोगों ने पूरे गाउं में तहकीकात किया है कई लोगों से हमारी बातचित भी और पूरा तहकीकात के बाद जो यह बाद सामने आया है कि अमरीत रावत एक बहुत ही उदंड प पुलिस से आग्रह करना है कि इस तरह के केस मुकदमे जो ठाने में जाते हैं किर्पिया उनपर निश्प जांच करें और बीना जांच के कोई तरह की करवाई होती है या किसी के साथ अगर बुरा बड़ताव पुलिस आ करके करती है तो यह बरदास करने से बाहर की बात है और यह गलत बात भी है इसलिए अभी एक आवेदन बना है जिस आवेदन को हम लोग अभी थाना प्रभारी को देंगे और थाना प्रभारी के साथ-साथ इस जीले के सीनियर पुलिस ऑफिसर जीले के SP और SDPO को भी हम लोग उसकी कॉपी देने जा रहा हैं और हम उमीद करते हैं कि इस तरह से पूरे ग्रामिनों का जो प्रतिवेदन जा रहा है निश्चित रुप से बेंगाबाद पुलिस उस पर निश्पस कारवाई करेगी ऐसी हमारे उमीद है और अगर ऐसा नहीं हुआ क्योंकि यहां भी लोगों ने जिस तरह से पूलिस के रवाईय रुत्वे के बारे में अभी जो बयान किया है यदि वो रव यह जारी रहा तब तो फिर हम लोग जनता के साथ मिल करके किसी भी गलत कारवाई का और किसी भी निर्दोस को गलत केस मुकदमे में फसाने का हम लोग हर संभव विरोध करेंगे और किसी भी तरीके से यहां अगर बिना च्छान बिनके और अगर किसी की गिरफतारी की अगर कोशिस होती है तो उसका भी ग्रामिन डट करके मुकाबला करेंगे, यह हम लोगों ने तै किया तो हम आगरह करेंगे, पुलिस पर आदिकारी से भी, सिनियर पुलिस अपसर से भी आगरह करेंगे कि इस मामले को जिसका केस्ट नमर 175 बटा 21 से जो 10 तारीक दर्ज हुआ है और यह मामला 9 तारीक से समझनीत है 10 को इसका केस्ट किया गया थाने में इसका निस्पश जाच हो हम बस यही आगरह करते हैं और एक शुत्री मांग करते हैं और इसी निर्ने के साथ य आज कि यहां में तिंग संपनों लिये